So hello friends welcome back to another amazing vlog और आज मेरे सामने खड़ी है एक अमेजिंग गाड़ी और इसका नाम है Harley Davidson X four forty और Harley Devidson और हीरो ने दोनों ने जो है मिक्स होकर इस बाइक को जो है बनाया है और इसके अंदर आपको जो है Harley Devidson की डिज़ाइन लैंग्वेज मिल जाती है और हीरो का एक रिलायबल इंजन मिल जाता है और एक रिलायबल प्राइस वगैरह आपको मिल जाता है। तो उन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करूंगा और स्टार्ट करूंगा एक रिव्यू को और जानते हैं इस प्रोडक्ट के बारे में कि ये ऑफर क्या क्या कर देता है in terms of features, in terms of price. तो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं प्रोडक्ट के बारे में। बात कर लेते हैं बाइक के बारे में कि क्या कुछ features ये आपको प्रोवाइड कर देता है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक अमेजिंग सी जो है डिज़ाइन लैंग्वेज आपको मिल जाती है इस लाइट के अंदर। अगर आप देखते हैं लाइट को काफ़ी क्लोजली तो इसके अंदर Harley Devidson अलग से ही लिखा हुआ आपको मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार लगता है देखने में। बाकी अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से जो है ग्लो ग्लो अप होता है और नीचे आपको तीन प्रोजेक्टर इसके अंदर आपको मिल जाएंगे, ऊपर आपको जो है अलग से जो है एलईडी का सेटअप इसके अंदर मिल जाता है। बाकी अगर आप इंडिकेटर्स की बात करते हैं, ये भी जो है आपको एलईडी बेस्ड मिलते हैं और हैजार्ड लाइट पे जो है ये अभी ब्लिंक कर रहे हैं। यहाँ आपको नंबर प्लेट का सेटअप मिल जाता है, आगे आपको फुल मेटल का जो है मडगार्ड आपको आगे मिल जाएगा। वहीं अगर हम बात करते हैं 440 का आपको जो है सीसी का इसके अंदर इंजन मिल जाता है। और टैंक के अगर हम डिज़ाइन लैंग्वेज की अगर हम बात करते हैं तो कुछ इस तरीके का टैंक का डिज़ाइन लैंग्वेज आपको इसके अंदर मिल जाता है, जिसके अंदर आपको लिखा हुआ मिलेगा Harley Davidson X four forty, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और यहाँ भी कुछ आपको जो है एक लाइनिंग वगैरह मिलती है, एक डिज़ाइन लैंग्वेज आपको यहाँ मिल जाता है। और वहीं अगर हम बात करते हैं पीछे की, तो पीछे से भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक आपको इसके अंदर मिल जाता है और काफ़ी एक अच्छा जो है टेल लैंप आपको इसके अंदर मिल जाएगा। डीआरएल्स के फॉर्म में भी जो है आपको इसके अंदर मिल जाता है। इंडिकेटर्स वगैरह भी प्रॉपर इसके अंदर मिल जाते हैं। नंबर प्लेट का सेटअप मिल जाता है। नीचे अगर आप देखते हैं नंबर प्लेट के लिए एलईडी बेस्ड आपको लाइटें मिल जाती है, रिफ्लेक्टर आपको मिल जाएगा और कुछ इस तरीके का पूरा ही प्रोफाइल आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। सस्ते के अंदर एक काफ़ी अमेजिंग आपको बाइक मिल जाती है in terms of power, in terms of look, in terms of reliability. काफ़ी एक कमाल की बाइक मिल जाती है। और Harley Devidson तो जाना ही इस चीज़ के लिए जाता है। इनकी जो बाइक की साउंड होती है ना, बहुत ही ज़्यादा कमाल की होती है। और कुछ लोग तो इनकी बाइक के साउंड की वजह से ही जो है Harley Devidson की बाइक जो है बाई करना पसंद करते हैं। तो देखते हैं इसके अंदर साउंड वगैरह किस टाइप का मिलेगा। तो एक बार इसके साउंड को एक बार सुन लेते हैं, फिर जो है आगे की स्पेसिफिकेशंस की बात करेंगे, क्योंकि मेन एक्साइटमेंट जो है इसके साउंड के साथ ही रहता है।
तो कुछ इस तरीके का आपको इसके अंदर साउंड वगैरह प्रॉपर मिल जाता है, जो कि सही बताऊँ ना तो इस टाइप के इंजन के साथ आपको एक बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन साउंड आपको मिल जाता है और मज़ा आएगा। डेफिनेटली आपको इस साउंड के साथ मज़ा आएगा और काफ़ी अच्छा जो है इसके अंदर कलर कॉम्बिनेशन यूज़ किया गया है। ज़्यादातर इसके अंदर जो यूज़ किया हुआ है, जो आइडेंटिकल कलर है Harley Devidson के, जैसे कि ग्रे, ऑरेंज, तो ये जो दो कलर है ना, इसके आइडेंटिकल कलर हैं जो बेसिकली Harley Devidson को जो है डिनोट करते हैं। ये दो कलर जो ऐसे हैं, मतलब ज़्यादातर ही Harley Devidson इसी टाइप के कलर जो है यूज़ करता है, तो इसके वजह से काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो है पूरा ही लुक आ रहा है, एम्बियंस आ रहा है। और एक और कलर मेरे सामने खड़ा है जो रेड कलर में है, तो वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। बाकी अगर हम बात करते हैं फ्रंट व्हील की, तो 190 और 18 इंचेस का आपको सेक्शन मिल जाता है, एलॉय व्हील का मिल जाएगा, आगे आपको डिस्क प्रॉपर मिल जाता है, बाइबर का एबीएस के साथ आपको प्रॉपर मिल जाएगा। गाड़ी के जो आगे के व्हील्स है ना, व्हील्स की जो वृत्त है वो काफ़ी कमाल की आपको इसके अंदर मिल जाती है। डिज़ाइन लैंग्वेज भी काफ़ी अच्छी खासी आपको मिल जाती है, सस्पेंशन भी काफ़ी अच्छे खासे आपको इसके अंदर मिल जाते हैं, जिसकी वजह से ट्रैवल वगैरह अच्छा खासा मिल जाता है। यहाँ अगर आप देखते हैं रिफ्लेक्टर भी मिल जाएगा, इंजन आपको रेडिएटर मिल जाएगा। इसके बारे में आगे चल के मैं बात करूँगा, पहले एक बार स्पेसिफिकेशंस आपको जो है मैं बता देता हूँ। और वहीं अगर हम बात करते हैं क्लस्टर की, तो कुछ इस तरीके का पूरा ही क्लस्टर आपको मिल जाता है, जो देखने में काफ़ी कमाल का लगता है। और अगर हम बात करते हैं इस वाले पोर्शन की, तो ये आपको फुल्ली डिजिटल आपको जो है पूरा ही डिस्प्ले मिल जाता है और कहीं ना कहीं बिल्कुल ही एक अमेजिंग जो है एक एक्सपीरियंस आपको देगा। आरपीएम टाइम न्यूट्रल पे है, किस गियर पे है, वो सारी चीज़ दिखाएगा। फ्यूल, किलोमीटर्स, सारी चीज़ें आपको इसके अंदर जो है शो ये करेगा। बाकी अगर आप देखेंगे तो सर्विस ड्यू वगैरह दिखाएगा, डेट वगैरह दिखाएगा, आर टी एम आई दिखाएगा, रेंज वगैरह दिखाएगा। तो काफ़ी अच्छा खासा जो है पूरा ही एक डिस्प्ले मिल जाता है, जिसकी क्वालिटी पर्सनली आपको जो है काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करेगी और काफ़ी ज़्यादा जो है आप इससे इंप्रेस्ड रहेंगे। बाकी अगर आप देखेंगे Harley Devidson का लोगो यहाँ मिल जाता है और बाकी कुछ आपको वार्निंग्स इसके अंदर शो होगी। और हैंडल बार की अगर हम बात करते हैं तो हैंडल बार की जो वाइडनेस है, जो एक कंफर्टेबल पोजीशन पे जो है इसका हैंडल बार आपको जो है मिल जाता है, काफ़ी कंफर्टेबल रहता है। इवन अगर आप इसका क्लच की बात करते हैं तो क्लच भी काफ़ी ज़्यादा लाइट आपको मिल जाता है, जिसकी वजह से एक अच्छी जो है एक प्रॉपर आपको ग्रिप मिल जाती है और एक अच्छे तरीके से आप जो है इसकी बाइक को चला पाएंगे। बाकी अगर आप देखते हैं राउंड मिरर मिल जाते हैं, जो आइडेंटिकल Cruiser बाइक होती है उसके अंदर राउंड मिरर्स ही आते हैं। और वहीं अगर हम बात करते हैं यहाँ कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं जिससे आप इसकी एम I D control कर सकते हैं। यहाँ इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, हॉर्न मिल जाता है और हाई और लो बीम के लिए आपको प्रॉपर मिल जाता है। और इसका हाई बीम भी काफ़ी कमाल का मिल जाता है, एलईडी बेस्ड मिल जाएगा, ये इंडिकेटर्स के लिए मिल जाता है। ये जो बटन देख रहे हैं आपको ये एसओएस के लिए मिल जाता है। कभी भी अगर आप आ, कभी भी बाइक के साथ कुछ भी ऐसा होता है तो यहाँ आप एसओएस का जो है बटन प्रेस कर सकते हैं, जिससे आपके पास जो कोई भी हेल्प होगी तो आ जाएगी। बाकी अगर आप देखते हैं किल स्विच यहाँ मिल जाता है, हैजार्ड लाइट का बटन, एक्सीलेटर और ब्रेक मिल जाता है, ये सारी चीज़ें हैं। बाकी अगर आप देखेंगे तो टैंक पूरा ही मैट ब्लैक फिनिश में मिल जाता है जो आइडेंटिकल है। और यहाँ भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ भी आपको जो है Harley Devidson का लोगो मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छी खासी चीज़ें मिल जाती है। वहीं अगर हम सीट्स की बात करते हैं तो कुछ इस तरीके का सीट का पूरा ही प्रोफाइल आपको मिल जाएगा और पिलियन के लिए भी काफ़ी अच्छा खासा जो है कंफर्ट मिलेगा। सीटों की क्वालिटी काफ़ी अच्छी खासी यूज़ की गई है। यहाँ ग्रैब हैंडल मिल जाता है। ग्रैब हैंडल काफ़ी स्मार्टली जो है इसके अंदर इंस्टॉल किया हुआ है, क्योंकि देखने में ऐसा लगता नहीं है कि ग्रैब हैंडल है, एक डिज़ाइन लैंग्वेज ही इसकी जो है ये लगती है। बाकी अगर आप पीछे की मडगार्ड की बात करते हैं, ये भी मेटल में आपको प्रॉपर मिल जाता है। वहीं अगर हम बात करते हैं पीछे वाली व्हील की, तो एमआरएफ का टायर इसके अंदर ऑफर किया गया है 140 70 आर, आपको 17 इंचेस का सेक्शन आपको जो है पीछे मिल जाता है। एक बार अगर आप इसकी चौड़ाई की बात करते हो तो चौड़ाई काफ़ी अच्छी खासी इसके अंदर मिल जाती है। पीछे भी डिस्क आपको प्रॉपर मिल जाएगा। यहाँ अगर आप देखते हैं ब्रेक के लिए मिल जाता है, फुटरेस्ट वगैरह आपको प्रॉपर मिल जाएगा और ये कुछ प्रॉपर लुक मिल जाता है। एक बार इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात कर लेते हैं, क्या कुछ इंजन स्पेसिफिकेशन ये बाइक आपको देती है। इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात कर लेते हैं तो 440 सीसी का इसके अंदर आपको पावरफुल इंजन मिल जाता है। और अगर हम बात करते हैं जो power आपको निकाल के देगा 27.37 पीएस की power आपको निकाल के देगा, जो कि काफ़ी कमाल की आपको इसके अंदर मिल जाती है। सिक्स स्पीड आपको ट्रांसमिशन मिल जाता है और डुअल चैनल डिस्क ब्रेक इसके अंदर आपको मिल जाएगा, प्रॉपर अलॉय वगैरह आपको इसके अंदर मिल ही जाते हैं। बाकी अगर आप इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करते हैं, अराउंड 170 एम एम का जो है इसके अंदर ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो कि काफ़ी कमाल है। बाकी अगर आप इसकी माइलेज की बात करते हैं, अराउंड 35 के एम पी एल की माइलेज आपको निकल के मिल जाती है। और अगर आप एक्चुअल में Harley Devidson की जो है माइलेज अगर देखते हैं, अगर जो इनकी बड़ी बाइकें आती हैं वो मुश्किल से 7 से 8 जो है माइलेज देती है, क्योंकि बहुत बड़ी बाइकें होती है और आपको Harley Devidson का नाम मिल रहा है, Harley Devidson की बॉडी मिल रही है और एक अमेजिंग माइलेज मिल रही है, तो एक बेटर ऑप्शन आपके पास आ चुका है। और अगर आपको Harley Devidson चाहिए थी तो आपके सामने ये खड़ी है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की, किस टाइप की प्राइसिंग इसके अंदर आपको मिल जाती है। और इसके अंदर कूलेंट वगैरह भी आपको मिल जाएगा। बेसिकली अगर आप देखते हैं तो यहाँ आपको रेडिएटर ग्रिल वगैरह भी प्रॉपर मिल जाती है। प्राइसिंग की अगर हम बात करते हैं two lakh seventy nine thousand five hundred की आपको जो है एक्स शोरूम आपको मिल जाएगी। सो जी thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। बाकी मिलते हैं एक नई अमेजिंग वीडियो के साथ। Thank you.